ऐसे ही का तमाम ये तंबो दीवार है, कैसा ही रंगो रूप है, पैसा ही माल है।
नमस्कार, मैं हूँ शुभम शंखधर, आप देख रहे हैं Money9। समय हो गया है आपके favourite prime time show Money Central का। मेरे साथ स्टूडियो में हर रोज की तरह Money9 के एडिटर अंशुमान तिवारी जी जुड़ गए हैं। सर, बहुत स्वागत है आपका। लंबी छुट्टी पर जाने से पहले आखिरी MoneyCentral.
हाँ, दीपावली की आप सबको बहुत बहुत शुभकामनाएं। ये दिवाली सुरक्षित हो, शुभ हो आप सबके लिए। इस MoneyCentral से लेकर अगले MoneyCentral के बीच में कई छुट्टियां हैं, कई सारे त्यौहार हैं, इसलिए हम विस्तार से आपको बताएंगे कि इस दौरान, इस त्यौहार में आप Money9 के साथ कैसे जुड़े रह सकते हैं।
बिल्कुल, अंशुमान जी ने थोड़ा सा सस्पेंस खोल दिया कि इस चार दिन में आप कैसे हमसे जुड़े रह सकते हैं, इसके लिए कुछ माल मसाला तैयार है हमारे पास। क्या है वो आपको बताएंगे कार्यक्रम के दौरान। लेकिन इस कार्यक्रम में आज खबरें कौन सी हैं, कौन से मुद्दे हैं जो MoneyCentral का हिस्सा हैं, उनको जानने के लिए आप देखिए ऑन the show. शुरुआत होगी सोने के बाजार में ये क्या हो रहा, क्यों घट गया देश में गैस का आयात, किस गड़बड़ी के लिए Google पर लगा जुर्माना, Moonlighting सही या नहीं, बट गई कंपनियां, महंगा होने के बाद भी कौन ले रहा कर्ज, और अब RBI कैसे रोक सकता है रुपए की ढलान। RBI के तरकश में कुछ तीर बचे हैं, वो कौन से तीर हैं जिनसे अभी भी रुपए की ढलान को रोका जा सकता है, ये अंशुमान जी आज बताएंगे। शुरुआत विदेशी बाजार में गोल्ड की कीमतों में आई गिरावट के बाद स्विट्जरलैंड से भारत और चीन को सप्लाई होने वाले गोल्ड में जोरदार बढ़ोतरी देखने को मिली है। आंकड़ों की माने तो अगस्त के मुकाबले सितंबर के दौरान स्विट्जरलैंड से गोल्ड के निर्यात में तैंतालीस फीसद का उछाल आया है और एक सौ इक्यानवे टन गोल्ड का एक्सपोर्ट हुआ है। एक्सपोर्ट होने वाले इस गोल्ड में अधिकतर सप्लाई भारत को हुई है। भारत के अलावा चीन, तुर्की और यूएई को भी स्विट्जरलैंड से गोल्ड की सप्लाई बढ़ी है। सितंबर के दौरान गोल्ड का भाव तीस महीने के निचले स्तर तक चला गया था और मौजूदा भाव भी उसी स्तर यानी छह सौ इक्कीस डॉलर प्रति औंस के करीब है। सर, आखिर इन देशों में सोना क्यों आ रहा?
हाँ, ऑन the show में एक चीज़ और आज हम विस्तार से भी ये, इस पर भी चर्चा करेंगे कि ब्रिटेन में जो हो रहा है, ब्रिटेन की अर्थव्यवस्था में जो हो रहा है, उसका दुनिया के लिए क्या मतलब है और भारत और दुनिया के अन्य देशों के लिए उससे क्या नसीहतें मिलती हैं। लेकिन सबसे पहले बात त्यौहार की, कल धनतेरस है, और बात सोने की। इस समय दुनिया में सोने के दो बाजार चमक रहे हैं, एक शंघाई का गोल्ड मार्केट और इस्तांबुल का ग्रेट का ग्रैंड बाजार। इन दोनों बाजारों में आ, लंदन की वॉल्ट से और स्विट्जरलैंड की वॉल्ट से निकलकर सोना जा रहा है। एक दिलचस्प सा रुख हमें अंतर्राष्ट्रीय सोने के बाजार में दिखाई दे रहा है। वेस्टर्न देशों के, पश्चिमी देशों के बाजारों में चूंकि डॉलर रिलेटेड बॉन्ड्स और डॉलर की जो सिक्योरिटीज़ हैं उनकी डिमांड ज़्यादा है, उनमें बेहतर रिटर्न की संभावना दिखाई दे रही है, तो वहाँ से सोने की बिकवाली हो रही है और वो सोना दुनिया के चार पांच प्रमुख देशों की तरफ जा रहा है, जिसमें में चीन में इस समय सोने का, का जो प्रीमियम है वो लगभग छः साल की सबसे ज़्यादा ऊंचाई पर है। चीन के अलावा टर्की, थाईलैंड, सऊदी अरब, भारत आ, भी शामिल हैं जिन बाजारों में सोने की बिक्री हो रही है। लंदन मेटल एक्सचेंज की जो लंदन बुलियन मार्केट एसोसिएशन की जो वॉल्ट्स हैं वहाँ से अप्रैल के अंत तक 527 टन सोना निकला है जो इन सारे बाजारों में गया है। और इसलिए अब दुनिया के सोने के बाजारों में चर्चा है कि अगर आप सोने का सोने की की मौजूदा मांग का का मिजाज परखना चाहते हैं, नब्ज पकड़ना चाहते हैं तो शंघाई के गोल्ड एक्सचेंज को देखिए या इस्तांबुल के ग्रैंड बाजार को देखिए। और जब सोना आगे जाता है तो चांदी भी उसके पीछे पीछे आती है और इसलिए एशियन मार्केट्स में खासतौर से भारत के बाजार में चांदी की भी मांग तेजी से बढ़ी है। सोने का ये रुख पश्चिम देश, पश्चिमी देशों के अपने आ, के तौर तरीके से जो इस समय बाजार में दिख रहा है उससे बिल्कुल अलग है। इसके साथ दुनिया के सेंट्रल बैंक भी सोना खरीद रहे हैं। भारत में रिजर्व बैंक ने काफी बड़ा सोना खरीदा है। टर्की ने अपने गोल्ड अगस्त में, में करीब करीब आठ से नौ टन का आ, के आसपास सोना अपने गोल्ड रिजर्व्स में ऐड किया है। तो ये दिलचस्प घटनाक्रम दिवाली से ठीक पहले हमें दुनिया के सोने के बाजारों में दिखाई दे रहा है।
वैश्विक स्तर पर natural gas की कीमतों में हुई बढ़ोतरी की वजह से भारत में natural gas आयात में बड़ी गिरावट देखने को मिली है। सितंबर तिमाही के दौरान देश में आयात पाँच साल के निचले स्तर पर रहा है। सितंबर तिमाही के दौरान देश में 7,305 यूनिट natural gas का आयात हुआ है, जो वित्त वर्ष 2017-18 की सितंबर तिमाही के बाद सबसे कम आयात है। इस साल वैश्विक स्तर पर natural gas की कीमतों में रिकॉर्ड तेजी देखने को मिली है। साथ में रूस से भारत को natural gas का आयात भी घटा है। यही वजह है कि सितंबर तिमाही के दौरान इसके कुल इंपोर्ट में गिरावट देखने को मिली है। सर, मांग में तो कोई कमी है नहीं, भारत में मांग के बाद भी आयात का घटना, क्या संकेत है ये?
आ, इस आयात के घटने से चिंता है क्योंकि ये दो साल का सबसे न्यूनतम आयात है। भारतीय अर्थव्यवस्था में के लॉकडाउन से निकलने के बाद भारत में गैस की मांग भी बढ़ी थी और अगर आप अपने आसपास भी देखें तो जिस तरह से सीएनजी और पीएनजी के नेटवर्क देश में फैल रहे हैं, अलग-अलग शहरों में जा रहे हैं, उस हिसाब से natural gas की डिमांड भारत में तेजी से बढ़ रही है। लेकिन यहाँ भारत की डिमांड और सप्लाई का जो मिसमैच है और जो, जो natural gas से जुड़ी हुई रणनीति है उसकी चूक दिखाई देती है। भारत में स्पॉट से आने वाली एलएनजी की सप्लाई दूरी तरह टूट गई है क्योंकि भारत की कंपनियां आमतौर पर स्पॉट से, से गैस खरीदती हैं और अब वो सारी गैस यूरोप के बाकी देशों की तरफ डाइवर्ट हो रही। हम इस पर चर्चा करते रहे MoneyCentral में कि भारत की जो एक तयशुदा सप्लाई है वो गैसप्रॉम से आती थी और गैसप्रॉम के साथ गेल के रिश्ते इस समय ठीक नहीं है, प्रतिबंध के कारण गैसप्रॉम सप्लाई नहीं कर पा रही। और इसलिए इस मौजूदा परिस्थिति में जबकि भारत में गैस की मांग बढ़ रही है, अर्थव्यवस्था को और ईंधन के तौर पर गैस की ज़रूरत है, तब भारत में गैस की आ, के आयात में ज़बरदस्त कमी आई है जबकि इसकी ज़रूरत है। और भारत के में एलएनजी की कैपेसिटीज़ या एलएनजी के इंपोर्ट की कैपेसिटीज़ काफ़ी बड़ी मात्रा में उपलब्ध हैं। जो ताज़ा आंकड़े हैं उसके मुताबिक कुछ एक टर्मिनल्स को छोड़कर ज़्यादातर एलएनजी टर्मिनल्स पर 30 से 40 परसेंट ही कैपेसिटी का यूटिलाइजेशन हो पा रहा है क्योंकि गैस नहीं मिल रही। इसका फलित या इसका असर यह होगा कि भारतीय बाजार में गैस की किल्लत आने वाले समय में रहेगी और वो गैस की किल्लत हमें कई तरह तरह से गैस की आपूर्तियों पर और कीमतों में बढ़ोतरी के रूप के तौर पर नजर आएगी।
अब समय Money9 के स्पेशल रिपोर्ट का। स्पेशल रिपोर्ट आज है दाल के बाजार पर, दाल के आयात पर। दरअसल सरकार क्यों अचानक एकदम सतर्क हो गई, दाल के आयात के लिए टेंडर जारी कर दिए, दाल आएगी ये हमने आपको कल बताया था, ऐसा सब कुछ क्यों हो रहा है, देखिए इस स्पेशल रिपोर्ट में।
आटे और तेल की महँगाई से हाथ जला रही सरकार दालों के मामले में कोई ढील नहीं छोड़ना चाहती। बफर में पर्याप्त स्टॉक होने के बावजूद सरकार ने आयातित दलहन को स्टॉक करने का फैसला किया है और साथ में दालों के आयात पर दी गई छूट को भी अगले साल मार्च तक बढ़ा दिया है। केंद्र सरकार ने एक लाख टन तुअर और पचास हजार टन उड़द आयात के लिए टेंडर जारी किया है और आयात होने वाले इन दोनों दलहन को सरकारी गोदामों में स्टॉक किया जाएगा। इस साल खरीफ सीजन में तुअर और उड़द का उत्पादन में कमी का अनुमान है और इस कमी को सरकार आयात से पूरा करने जा रही है। इस बार खरीफ दलहन में तुअर और उड़द का भाव ही सरकार के तय समर्थन मूल्य से ऊपर चल रहा है, जबकि मूंग का भाव समर्थन मूल्य से नीचे है। तुअर और उड़द के बढ़े हुए दाम को देखते हुए सरकार ने इनके आयात का फैसला किया है। तुअर का एमएसपी छह हजार छह सौ रुपए है और मंडियों में भाव सात हजार चार सौ रुपए के ऊपर चल रहा है। वहीं उड़द का भाव समर्थन मूल्य से थोड़ा ऊपर दर्ज किया गया है। हालाँकि अधिकतर दालों का बाजार भाव अभी नियंत्रण में है। बढ़ती हुई खाद्य महँगाई के दौर में सिर्फ दालें ही हैं जो सरकार और आम आदमी को राहत दे रही हैं, लेकिन तुअर और उड़द के कम उत्पादन के साथ इस साल दालों के आयात में भी गिरावट देखने को मिली है और इस वजह से भी सरकार समय रहते आयात बढ़ाना चाहती है। इस साल अप्रैल से अगस्त तक देश में करीब सवा पांच लाख टन दलहन का आयात हुआ है, जबकि पिछले साल इस दौरान आठ लाख टन से ज्यादा का इंपोर्ट हो चुका था। हालाँकि सरकार के पास दलहन का पर्याप्त स्टॉक है। उपभोक्ता सचिव रोहित कुमार ने खुद माना है कि सरकार के भंडार में करीब 44 लाख टन दलहन पड़ा हुआ है, लेकिन सरकार के पास रखे दलहन में भी ज्यादातर चना ही है। अन्य दलहन का स्टॉक बहुत कम है। यही वजह है कि सरकार चने को छोड़ अन्य सभी दलहन के आयात को बढ़ावा दे रही है। खुद आयात के अलावा व्यापारियों को तुअर, उड़द और मसूर के आयात पर दी जाने वाली छूट को अगले साल मार्च तक बढ़ा दिया गया है। सरकार नहीं चाहती है कि आटे और तेल की महँगाई की तरह दालों की महँगाई भी उसके लिए चुनौती बने। Money9 के लिए मनोज कुमार।
आपको यह भी बता दें कि इस साल चने का भाव समर्थन मूल्य से नीचे है, जबकि गेहूँ का भाव समर्थन मूल्य के बहुत ऊपर चल रहा है और आशंका जताई जा रही है कि गेहूँ का बढ़ा हुआ भाव देखकर किसान चने की जगह गेहूँ की खेती को तरजीह दे सकते हैं। अब लेते हैं पहला ब्रेक। ब्रेक किस बात का? खबरों से ब्रेक। ऐसा नहीं MoneyCentral में कोई ब्रेक आ गया। आपको ये बताएँ कि कौन-कौन से शोज ऐसे हैं जो चार दिन का जिनका जिक्र किया अंशुमान जी ने, इस MoneyCentral से उस MoneyCentral तक, आपके पास कौन से ऐसे शोज होंगे, ऐसी कौन सी चीजें होंगी जिनसे आप Money9 के साथ जुड़े रहेंगे। तो आप दिवाली पर क्या करते हैं? देखिए, सफाई करते हैं हम लोग, गिफ्ट देते हैं हम लोग, पटाखे छोड़ते हैं हम लोग, निवेश के बारे में सोचते हैं, अपनी डायरी बनाते हैं, अपने तमाम काम करते हैं जो रुपए पैसे से जुड़े होते हैं। तो Money9 के अलग अलग शोज आपको ऐसे ही बहुत सारी चीजें लेकर आएंगे। अब पहले शो के बारे में मैं आपको बताता हूं। पहला शो है हमारा जो आपको सोमवार को मिलेगा, ANPS यानी 80 90 पूरे 100। 80 90 पूरे 100 के इस शो में हम आपको ये बताएंगे कि इस दिवाली अगर आप सोना नहीं खरीदना चाहते, चांदी खरीदना चाहते हैं, क्योंकि सोने और चांदी साथ साथ चलते हैं, दोनों ही खरीदने के लिए शुभ माने जाते हैं, तो कौन सी वाली चांदी खरीदें? बीते एक महीने में, दो महीने में कौन सी ऐसी बातें हैं जो आपके म्यूचुअल फंड या शेयर पोर्टफोलियो से जुड़ी हैं जिन्हें आपको ध्यान रखना चाहिए, और उन दियों के साथ जो आप पूजा पर जलाएं, उन दियों के साथ साथ निवेश के वो कौन से दिए हैं, वो कौन सी बातें हैं जो आप जरूर ध्यान रखें और इस शो के माध्यम से जानकर आप उन कामों को जरूर कर लें इस दिवाली, जो आपकी वित्तीय स्थिति को, आपके स्टॉक पोर्टफोलियो के, आपको निवेश को बहुत मजबूती देंगे। अब अगली खबर, प्रतिस्पर्धा आयोग यानी CCI ने प्रतिस्पर्धा तोड़ने के आरोप में सर्च इंजन Google पर 1300 करोड़ रुपए से ज्यादा का जुर्माना ठोका है। Google पर आरोप है कि वह एंड्रॉयड मोबाइल फोन पर अपने प्रभुत्व का गलत इस्तेमाल कर रहा है। एंड्रॉयड मोबाइल पर Google अधिकतर कंज्यूमर को अपनी मोबाइल एप्लीकेशन की तरफ खींचता है ताकि विज्ञापन से होने वाली कमाई बढ़ सके। CCI ने Google को आदेश दिया है कि वह तुरंत प्रभाव से इस तरह के काम पर रोक लगाए। उधर ब्रिटेन में अमेजन के खिलाफ एक अरब डॉलर का केस फाइल हुआ है। अमेजन पर आरोप है कि वह अपने प्लेटफॉर्म पर अपने ही प्रोडक्ट को ज्यादा तरजीह दे रहा है। सर, Google ये क्या गड़बड़ करता पाया गया जिसकी वजह से इतना तगड़ा जुर्माना लगा?
अब Google पर ये जुर्माना भारत के पूरे IT space में, खासतौर से ऑनलाइन स्पेस में काफ़ी महत्वपूर्ण है और इसका ये बात निकली है तो दूर तलक जाएगी और इसकी चर्चा हमें कई तरह से सुनाई देगी, क्योंकि भारत में Google जैसी कंपनी पर एंटी ट्रस्ट गतिविधियों पर जुर्माना लगने की शुरुआत है। ऐसा ही केस हमने अमेरिका में भी देखा है और यूके में भी शुरू हो रहा है, जिसमें आगे बात करेंगे। ये किस्सा है एंड्रॉयड प्लेटफॉर्म से जुड़ा हुआ। एंड्रॉयड प्लेटफॉर्म का मालिक है Google और कंपटीशन कमीशन ने अपनी तीन साढ़े तीन साल की जांच में पाया कि Google जितने डिवाइस मैन्युफैक्चर करने वाले लोग हैं, यानी जो हैंड हेल्ड डिवाइसेस बनाते हैं, मोबाइल बनाते हैं, उन्हें इस बात के लिए बाध्य करता है कि वो ऐप स्टोर को प्री बर्न ऐप के तौर पर इसमें इस्तेमाल करें, क्योंकि एंड्रॉयड का एंड्रॉयड के ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ वो काम करता है। ये किस्सा शुरू हुआ था आ, कुछ आ, दो, एक दो जूनियर एसोसिएट्स ने और Google के जूनियर एसोसिएट्स ने और कुछ कानून के विद्यार्थियों ने कंपटीशन कमीशन को शिकायत की थी और ये कहा था कि Google पूरे के पूरे ऐप मार्केट में अपने तरह से मोनोपोली क्रिएट कर रहा है अपने प्ले स्टोर के जरिए। Google ने इसमें जांच की और Google के इस मामले में जांच हुई और कंपटीशन कमीशन ने अपने लंबे आदेश में में अलग अलग प्रावधानों के तहत पाया कि Google एंड्रॉयड प्लेटफॉर्म पर अपनी अपना जो मोनोपोली है, करीब 94 परसेंट के आसपास मोनोपोली है प्लेटफॉर्म की, एंड्रॉयड सबसे बड़ा इस्तेमाल होने वाला प्लेटफॉर्म है, वहां Google अपने तरह से नियम भी तय करता है, शर्तें भी तय करता है और जिसका असर दुनिया भर के और देश भर के ऐप डेवलपर्स के ऊपर पड़ता है और इसके खिलाफ Google पर जुर्माना लगाया गया। इसके साथ ही एक और घटनाक्रम जो इसके पैरेलल चल रहा था वो वो भी महत्वपूर्ण है कि जब Google के साथ एक मुकदमा चल रहा था, इस बीच में करीब आधा दर्जन के आसपास प्रमुख ऐप डेवलपर्स ने और 150 स्टार्टअप्स ने मिलकर एक और प्ले स्टोर जैसा वर्टिकल बनाने की तैयारी शुरू की थी जो Google की मोनोपोली तोड़ सके, यानी वो एक इस तरीके का मार्केट प्लेस और एक्सचेंज हो जहां आपको मोबाइल ऐप मिल सके और उनका डाउनलोड किया जा सके। क्योंकि आमतौर पर अभी जब आप मोबाइल एप्लीकेशन का डाउन डाउनलोड करते हैं तो आपके पास दो ही तीन ऑप्शन उपलब्ध होते हैं। ये बहस भी और ये कोशिश भी इसके समानांतर रूप से चल रही है, लेकिन आ, मोबाइल के बाजार में जिस तरीके की मोनोपोली Google की है उस पर ये जुर्माना काफ़ी महत्वपूर्ण है और ये काफ़ी नज़ीर बनेगा कई सारी कंपनियों के लिए।
सर, अमेजन के खिलाफ इस तरीके के मामले लगातार क्यों बढ़ रहे हैं?
अमेजन के खिलाफ दो तरीके के मामले हैं। अमेजन के खिलाफ अमेरिका में अब पूरी जांच चल रही है एंटी ट्रस्ट की। यह माना जाता है कि अमेजन अपने फैसले अपनी अपने एल्गो के थ्रू, अपने एल्गोरिदम के के जरिए उन उत्पादों को प्रोत्साहित करता है या उन उत्पादों को आगे रखता है बिक्री के लिए, उन्हें ज़्यादा स्पेस देता है, उन जो या तो उसके अपने प्रोडक्ट हैं या जो जो उनके साथ काम करने वाली कंपनियां हैं जिनको वो स्पेशल प्रेफरेंस देता है। ठीक इसी मामले पर यूके में आ, में एक एक्शन लॉसूट फाइल किया गया जिसमें अमेजन पर करीब करीब एक बिलियन पाउंड के आसपास का, का, का मामला है। उसमें भी यही पूरा मामला है कि किस तरह से अमेजन अपने एल्गोस के थ्रू कुछ खास कंपनियों को या अपने उत्पादों को प्रोत्साहित करता। लगभग यही काम हमने अमेरिका में भी देखा था। अभी कंपटीशन कमीशन ने, ने इसी तरीके के एक मामले में मेक माई ट्रिप और Google आईबीबो और ओयो पर जुर्माना लगाया है। तो अब धीमे धीमे इस बात के लिए जागरूकता बढ़ रही है कि पूरे IT space में जिनके पास मोनोपोलीज हैं, जिन सर्विसेज में में जिनके पास मोनोपोलीज हैं, ई कॉमर्स में जिन जो मोनोपोली कंपनियां हैं, वो कैसे अपनी ताकत का इस्तेमाल कर रही हैं और धीरे धीरे कंपटीशन के जो रेगुलेटर हैं दुनिया के, वो जाग रहे हैं और वो फैसले ले रहे हैं।
राज्यों के बजट घाटे बढ़ते देख CAG ने इस साल से राज्यों के खर्च और कमाई का लेखा जोखा रखने के लिए हर राज्य की वित्तीय स्थिरता रिपोर्ट तैयार करने का फैसला किया है। CAG की रिपोर्ट में राज्यों की पूरी देनदारी और छिपाई हुई सब्सिडी का लेखा जोखा दर्ज किया जाएगा। हाल के दिनों में कई ऐसी रिपोर्ट्स आई कि राज्य खर्च चलाने के लिए बजट के बाहर कर्ज उठा रहे हैं। सर, CAG तो पहले से ऑडिट करता था सरकारों के, राज्यों के, फिर अब इस बार क्या नया होगा, इसमें कैसे फर्क होगा?
दो चीजें फर्क होंगी। CAG अब ये भारत का जो नियंत्रक महालेखा परीक्षक है वो राज्यों के बजटों का, का ऑडिट करता है और उसके बारे में एक रिपोर्ट सबमिट करता है। ये उसके संवैधानिक कामकाज का हिस्सा है। पर ये मैं भारत के अगर ये ऑडिट हो पाता है और इस ऑडिट की को प्रॉपरली किया जाता है तो ये भारत के अकाउंटिंग स्पेस में ऑडिट और ट्रांसपेरेंसी में एक बहुत बड़ा शिफ्ट होने वाला और उस लिहाज से ये खबर महत्वपूर्ण है, इसलिए हमने इसको MoneyCentral में शामिल किया है। फिफ्टीन फाइनेंस कमीशन ने जो पंद्रहवां वित्त आयोग था उसने अपनी रिपोर्ट में सिफारिश की थी कि राज्यों के जो खाते हैं, राज्यों के जो बजट हैं, उनका प्रॉपर ऑडिट नहीं होता है और ख़ासतौर से वो जो ऐसी बारोइंग कर रहे हैं जो बजट से बाहर है, यानी बहुत सारे ऐसे ऐसी आ, ऐसा पैसा वो जुटा रहे हैं जिसको वो बजट के कर्ज में शामिल नहीं करते, यानी वो बजट के घाटे को छिपाते हैं और उसको अलग रखते हैं। काम केंद्र सरकार भी करती रह, रही है इससे पहले। अभी हाल में आ, कुछ राज्यों को के, के बारे में ये बात निकल कर आई थी केंद्र सरकार के साथ बैठक में कि कई सारे राज्यों ने अपनी संपत्तियाँ गिरवी रखी और उसके लिए पैसा लेना शुरू किया है। अब जबकि देश के अंदर एक किस्म से राजकोषीय दबाव बढ़ रहे हैं, कई सारे राज्यों के ऊपर राजकोषीय दबाव बढ़ रहे हैं, आ, उनके कर्ज लेने की प्रक्रिया बदल रही है। तो सी CAG ने ये कहा है कि अब वो राज्यों की फिस्कल सस्टेनेबिलिटी का, यानी कौन सा राज्य राजकोषीय रूप से स्वस्थ और सेहतमंद है, इसका ऑडिट करेगा। ये ऑडिट सामान्य बुक ऑडिट या खातों के ऑडिट से अलग होने वाला है, क्योंकि इस आधार पर शायद हमें अभी इसका आर्किटेक्चर तय नहीं है, शायद हमें ये पता चलेगा कि किस राज्य की वित्तीय स्थिति कितनी अच्छी और, और ख़राब है, और उसके आधार पर हम ये फैसला ले पाएंगे और बाकी लोग फैसला ले पाएंगे कि वो राज्य आर्थिक रूप से, से आगे जाने में कितना सक्षम है और उसे क्या किया जाना चाहिए। इसका एक और पहलू महत्वपूर्ण है कि राज्य, राज्यों को रा-, को RBI के जरिए वेज इन मीन्स एडवांस लेने की, की और स्पेशल ड्राइंग फैसिलिटीज़ मिलती हैं, यानी राज्य अपने दैनिक खर्चों में जो कमी होती है और राजस्व और कमाई, राजस्व और खर्च में जो अंतर होता है उसके लिए वो, RBI से पैसा भी लेते हैं, और इसे भी शायद इस ऑडिट का प्रक्रिया, प्रक्रिया के तौर पर शामिल किया जाएगा। हमें ध्यान रखना होगा कि, म, जीएसटी के, अ, का कंपेंसेशन की प्रक्रिया जून में खत्म होने के बाद अब राज्य सरकारों के ऊपर अपने राजस्व ठीक करने का और अपने खर्चों के लिए कई सारे जिसमें लोक लुभावन खर्चे हैं उन्हें संतुलित करने के लिए संसाधन जुटाने का दबाव बढ़ रहा है एक तरफ। दूसरी तरफ ब्याज दरों में लगातार बढ़ोतरी हो रही है केंद्र सरकार के और राज्य सरकार के कर्ज पर, यानी अगर हम अभी जो बढ़ोतरी है ब्याज दरों में उसे देखें तो अगले दो, अगले छह महीनों के दौरान राज्य सरकारों पर कर्ज का बोझ और ताजे कर्ज पर ब्याज का बोझ काफ़ी ज़्यादा हो सकता है। पिछले एक दशक में हमने, हमने इतना, इतना बड़ा बोझ राज्य सरकारों पर कर्ज का नहीं देखा था।
चलिए अगली खबर से पहले आप एक बात बताइए कि आप दिवाली पर अपने रिश्तेदारों को, अपने दोस्तों को क्या गिफ्ट देते हैं? मिठाई देते होंगे, चॉकलेट्स देते होंगे, लक्ष्मी गणेश देते होंगे, बहुत सारी चीज़ें और गिफ्ट्स में देते होंगे। क्या आपने कभी सोचा है कि कुछ ऐसा गिफ्ट दिया जाए कि जो जितना पुराना हो वो उतनी ही समृद्धि लाता जाए? क्योंकि लक्ष्मी का त्यौहार है, दिवाली जो है तो समृद्धि का त्यौहार है। तो इस बार आपको 80 90 पूरे 100 का एक खास एपिसोड बताएगा कि स्टॉक्स क्यों बहुत बेहतर हैं गिफ्ट करने के लिए, गिफ्ट्स कैसे किए जा सकते हैं, टैक्स की क्या इंप्लीकेशन है, अगर आप अपने दोस्तों को गिफ्ट करना चाहते हैं तो कौन से स्टॉक गिफ्ट करें। भाई आप फूड आइटम गिफ्ट ना करें, उनकी कंपनियां गिफ्ट करें। जैसे जैसे वो पुराने होंगे, जनरली क्या होता है कि आप जो गिफ्ट देती है, मान लीजिए किसी को आपने मिठाई दी, कोई गिफ्ट दिया, तो जैसे जैसे वो पुराने होंगे उनकी लाइफ कम होगी, खत्म हो जाएंगे एक दिन। लेकिन ये एक ऐसा गिफ्ट है कि ये जितने पुराने होंगे उतनी ही समृद्धि लेकर आते जाएंगे। कौन से वो स्टॉक्स हैं, कैसे आप गिफ्ट कर सकते हैं, कितना टैक्स लगेगा, कैसे दिए जा सकते हैं, सब कुछ आपको 80 90 पूरे 100 में बता रहे हैं संदीप ग्रोवर जी। देश के 5 दिग्गज एक्सपर्ट्स आपके लिए लेकर आए हैं वो चुनिंदा स्टॉक्स जो इन दिवाली आप, अ, अपने दोस्तों को, अपने रिश्तेदारों को गिफ्ट कर सकते हैं। दो बता दिया आपको, दो शो, एक और बताऊंगा। पहले अगली खबर, IT company Infosys ने अपने कर्मचारियों को Moonlighting के नियमों में छूट दी है। Infosys ने अपने कर्मचारियों से कहा है कि वे Moonlighting कर सकते हैं, बशर्ते कंपनी को उसकी जानकारी होनी चाहिए। कंपनी ने कहा है कि कर्मचारियों को सिर्फ उसी गिग जॉब, गिग जॉब मतलब क्या होती है, बुकिंग वाली जॉब, जहां आप बुकिंग पर जाते हैं, अपना काम करते हैं और आते हैं, गिग जॉब की छूट होगी जिसमें Infosys या उसके ग्राहकों के हितों का टकराव ना हो। मतलब आप वो काम ना कर रहे हो जो आप Infosys के कस्टमर के लिए कर रहे हैं, वही आप अपने कस्टमर के लिए, ऐसा ना हो। कंपनी ने कर्मचारियों को एक इंटरनल मेल के जरिए जानकारी दी है। सर, Moonlighting पे विप्रो कुछ कह रहा है, Infosys कुछ कह रहा है, टीसीएस कुछ कह रहा है। आपको लगता है उद्योग अब दो जगह बट गया है Moonlighting पे?
हाँ, भारत की IT industry में आ, में तदर्थ नौकरियों पर एडहॉक काम कामकाज पर अब सीधा बंटवारा दिखाई देता है। Moonlighting का मतलब यह है कि आप किसी एक कंपनी में एक जगह काम करते हो, कहीं दूसरी जगह भी काम कर सकें और कमाई वाला काम आ, कर सकें। इसका इससे आ, इसके लिए Moonlighting शब्द का इस्तेमाल किया जाता है खासतौर से IT industry में, और इसे लेकर काफ़ी विवाद है। विप्रो ने आ, ने इस मामले में इसमें बड़ा सख्त रुख लिया था और उसका मानना था कि ये उचित नहीं है कि IT कंपनियां अपने कर्मचारियों को दूसरी जगह काम करने का मौका दें। सरकार विप्रो के इस रुख के अगेंस्ट थी। सरकार के मंत्री का यह बयान आया था कि नहीं, ये बाजार का नया ट्रेंड है और उसे करने की इजाज़त दी जानी चाहिए। तो एक तरह से Infosys इस मामले में सरकार की तरफ से जो राय आई थी कि नहीं, Moonlighting को रोकने की कोई ज़रूरत नहीं, उसके साथ खड़ा हुआ है। अब यहाँ दो बड़े बड़ी महत्वपूर्ण खींचतान है Moonlighting को लेकर या इन तदर्थ नौकरियों को लेकर। दो तरीके की IT कंपनियां हमें IT services Bharat में दिखती हैं। एक जो ई कॉमर्स से रिलेटेड, डिलीवरी से रिलेटेड सर्विसेज हैं, जहां एक व्यक्ति कई सारी कंपनियों के लिए प्रोडक्ट डिलीवर करता है। वहां यह माना जाता है कि इस तरीके के कामकाज अनुमतिपूर्ण है, क्योंकि एक व्यक्ति दो दो कंपनियों की गाड़ियां चला सकता है, एक व्यक्ति दो जगह डिलीवरी कर सकता है। IT space में बड़ा बड़ी दुविधा है, क्योंकि आप एक कंपनी के लिए के, के कई सारे काम कामकाज को, सीक्रेट कामकाज को और ज़रूरी कॉन्फिडेंशियल बिजनेस इंफॉर्मेशन को संभालते हैं। Infosys ने कहा है कि हम ये देखेंगे कि हमारा कंपटीशन इससे प्रभावित ना होता हो। अब ये पहला प्रयोग है जहां एक बड़ी कंपनी जो कई सारी कंपनियों को दुनिया में अपनी सेवाएं देती है, वो एक पारदर्शिता कैसे बना के रखेगी, ये बात बात बाद में समझ में आएगी। लेकिन भारत के सूचना तकनीक उद्योग में अब ये खींचतान शुरू हो गई है, जहां एक समूह ये मानता है कि तदर्थ नौकरियां या दोहरे जॉब या दोहरा काम अलाउड है, जबकि दूसरा नहीं मानता। कितनी और बड़ी कंपनियां ऐसे लागू करेंगी और कितने लोग इस पर काम करेंगे, इस पर हमारी निगाह रहेगी।
लगातार महंगे हो रहे कर्ज के बावजूद बैंकों से कर्ज बांटने की ग्रोथ लगातार बढ़ रही है। 7 अक्टूबर तक बैंक क्रेडिट ग्रोथ करीब 18% दर्ज की गई, जो 10 साल में सबसे ऊपरी स्तर है। बीते 10 साल में इस रफ्तार से कभी कर्ज नहीं बटे जैसे अभी बट रहे हैं। हालांकि जमा पर दरें बढ़ने की वजह से डिपॉजिट ग्रोथ भी बढ़ी है, लेकिन वह अभी 10% से नीचे है। 7 अक्टूबर को बैंकों की कुल क्रेडिट का आंकड़ा एक सौ उनतीस लाख करोड़ दर्ज किया गया, जो पिछले साल इस दौरान 109 लाख करोड़ रुपए था। सर, इतने ज्यादा कर्ज बट रहे हैं, कौन ले रहा है कर्ज?
दो चीज़ें इसमें ट्रेंड दिखाई देती हैं। पहला तो ये कि चूंकि बाजार में लिक्विडिटी का क्रंच था, हमने देखा RBI को बार बार इंटरवीन करना पड़ा, जिस पर हम चर्चा भी करते रहें, तो इसलिए बैंकर्स जो रिटेल सेगमेंट में क्रेडिट की डिमांड थी, जो शॉर्टेज थी, उसको पूरा करने के लिए बैंकों का रिटेल क्रेडिट बढ़ा है। दूसरी एक महत्वपूर्ण बात है कि अभी भी जो कॉमर्शियल और इंडस्ट्रियल क्रेडिट है या जो औद्योगिक कर्ज है, जिससे, जिस से निवेश से रोजगार आते हैं, उस कर्ज में बढ़ोतरी हमने नहीं देखी है। ये रिटेल और खुदरा कर्ज की बढ़ोतरी है। यहाँ एक चुनौतीपूर्ण परिस्थिति बनती दिखाई दे रही है। हालांकि कर्ज में बढ़ोतरी तो हो रही है, लेकिन जो लोग कर्ज ले रहे हैं उनके लिए आने वाले समय में ये चुनौती दिखाई देगी, क्योंकि ब्याज दरों में बढ़ोतरी हो रही है। पर अभी ये जो जो चेंज है, ये चेंज शायद बाजार में लिक्विडिटी क्रंच से या बाजार में जो पूंजी की कमी है ब्याज दरें बढ़ने के कारण, उससे प्रभावित दिखाई देता है।
देश में कर्ज और महंगा होने के संकेत मिलने लगे हैं। 10 साल की बॉन्ड यील्ड साढ़े सात फीसद के ऊपर चली गई है। शुक्रवार को 10 साल की बॉन्ड यील्ड ने सात दशमलव पांच तीन फीसद का ऊपरी स्तर छुआ है। बॉन्ड यील्ड में हुई इस बढ़ोतरी के बाद अब रिजर्व बैंक पर पॉलिसी दरों में बढ़ोतरी का दबाव और भी ज्यादा हो गया है। उधर डॉलर के मुकाबले रुपए की गिरावट को थामने के लिए रिजर्व बैंक की तरफ से ही की गई मध्यस्थता के बाद रुपए ने निचले स्तर से कुछ रिकवरी जरूर दिखाई है। फिलहाल डॉलर का भाव तिरासी रुपए के नीचे आ गया है। सर, रिजर्व बैंक क्या अब रुपए की ढलान किसी तरह रोक सकता है?
रिजर्व बैंक उस गहरी दुविधा में है जहां अब उसे अपना सबसे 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 डिफिकल्ट या सबसे कठिन हथियार इस्तेमाल करना पड़ेगा, ऐसा हथियार या ऐसी तलवार जो दोनों तरफ काटेगी। रिजर्व बैंक को ये पता है कि भारत का विदेशी मुद्रा भंडार लगभग खतरे के क्रमांक के करीब खड़ा हुआ है, यानी अब हमारे पास नौ महीने तक का विदेशी मुद्रा भंडार है, सौ बिलियन डॉलर या अस्सी बिलियन डॉलर इसमें से और निकल गए तो भारत के लिए फिर चुनौती बढ़ती चली जाएगी और रुपए पर ज़्यादा दबाव होगा। इसलिए हमने देखा कि रिजर्व बैंक ने काफ़ी तेज़ी से रुपए को गिरने दिया, फिर जब रुपया तिरासी के लेवल से और नीचे चला गया तब रिजर्व बैंक का थोड़ा सा दखल आया। तो रिजर्व बैंक, जैसा हमने कल कहा था कि रिजर्व बैंक रुपए को सपोर्ट नहीं करेगा, रुपए रुपए की वॉलेटिलिटी को कम करने की, उतार चढ़ाव को कम करने की कोशिश करेगा। अब यह दुविधा क्या है, अगर रिजर्व बैंक को भारत के को विदेशी मुद्रा भंडार का हवन करके, उसका होम करके या उसे लगाकर रुपए को नहीं रोकना है, तो उसे सिर्फ एक काम करना अब उसके लिए अनिवार्य हो गया है कि वो भारत में ब्याज दरों में तेज बढ़ोतरी करे, क्योंकि भारत की सबसे बड़ी चुनौती भारत में कैपिटल नहीं आना है। ट्रेड अकाउंट से भारत में डॉलर नहीं आते हैं, निर्यात से कोई लाभ नहीं होता भारत को बड़ा, क्योंकि भारत जितना निर्यात करता है उससे कहीं कहीं ज़्यादा आयात है, इसलिए हमें डॉलर ज़्यादा खर्च करने पड़ते हैं और जिन चीज़ों का हम निर्यात करते हैं वो भी आयात आधारित निर्यात है। तो भारत को कैपिटल और पूंजी चाहिए और पूंजी खाता ही भारत की सहायता करता रहा है पिछले सालों में। अब इस समय जो जो पेचीदा परिस्थिति भारत के बाजार में बन रही, जिसका असर रुपए की कीमत पर लगातार दिख रहा है और आने वाले समय में दिखेगा, वो ये कि भारत के दस साल के बॉन्ड की यील्ड में और अमेरिका के दस साल की बॉन्ड की यील्ड का गैप काफ़ी कम हो गया। अभी इस समय लगभग तीन सौ तीस बेसिस पॉइंट के आसपास है। इसका मतलब यह है कि भारत में दस साल का में पैसा लगाने से ज़्यादा बेहतर है निवेशकों के लिए कि अमेरिका में वो दस साल से ज़्यादा पैसा लगाएं, क्योंकि उन्हें वहाँ बेहतर रिटर्न मिलने की उम्मीद है। इसमें रुपए का वैल्यूएशन, डिवैल्यूएशन भी या रुपए का अवमूल्यन भी, भी शामिल है।
ऐसी स्थिति में रिजर्व बैंक को ब्याज दरों में बड़ी बढ़ोतरी करनी पड़ सकती है ताकि वो भारत के बाजार को निवेशकों के लिए आकर्षक रख सके और एक जो उपलब्ध रास्ता है जिस रास्ते से पूंजी आ सकती है भारतीय बाजार में, चाहे वो पूंजी बाजार में आए या अनिवासी भारतीयों के रास्ते से आए, वहां से वो पूंजी मंगाई जा सके। और ये कदम रिजर्व बैंक के लिए बेहद कठिन होने वाला है क्योंकि मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी में में दो गुट हैं। एक हिस्सा ये मान रहा है कि रिजर्व बैंक को तो ब्याज दरों में बढ़ोतरी को पॉज कर देना चाहिए, रोक देना चाहिए या इतनी तेजी से बढ़ोतरी नहीं करनी चाहिए, जबकि रुपए की जो स्थिति है, रुपए की जो हालत है गिरते हुए, उस समय उसमें रिजर्व बैंक के पास बेहद सीमित सीमित उपाय हैं और वो ऐसे उपाय हैं जिनका दोहरा असर है।
सर, अब आपने कहा कि ब्याज दरें बढ़ा दें, ये एक उपाय है, इसका अर्थव्यवस्था पर फिर कैसा असर होगा?
अर्थव्यवस्था पर दोहरा असर इसलिए है क्योंकि रिजर्व बैंक इस समय भारतीय अर्थव्यवस्था तेज ढलान पे में दिख रही, अगले दो क्वार्टर में, में आर्थिक विकास दर पाँच फीसदी से नीचे जाएगी। ब्याज दर में बढ़ोतरी का असर एक लैग इफेक्ट के साथ होता है, तो अभी हम जितनी बढ़ोतरी देखकर आए हैं 190 बेसिस पॉइंट के आसपास की बढ़ोतरी, उसका असर धीमे धीमे बाजार में दिखाई देगा। भले ही भारत की अर्थव्यवस्था की डोमेस्टिक मांग मांग को लेकर अंतर्राष्ट्रीय एजेंसियों को बहुत ज्यादा होप ना हो, पर ब्याज दरों में बढ़ोतरी का सबसे खराब असर सरकार पर पड़ने वाला है, क्योंकि अब अगर ब्याज दरों में यहां से 35, 50 से 40 बेसिस पॉइंट की और बड़ी बढ़ोतरी होती, क्योंकि छह साढ़े छह फीसदी के आसपास की तो रेपो रेट होनी ही है, RBI का यह मानना है। सरकार के लिए कर्ज का बोझ आने वाले समय में और ज्यादा बढ़ेगा क्योंकि सरकार सबसे ज्यादा कर्ज लेती है। तो अब दुविधा यह है कि सरकार अगर अपने कर्ज के कार्यक्रम को कम करे, सरकार अपने लिए अपने घाटे को सीमित करे तो शायद वो कर्ज कम कर सकती है। रुपए को बचाने के लिए RBI को ब्याज दर में बड़, बड़ी बढ़ोतरी करनी होगी या फिर ये रुपए को अपने स्तर से गिरने देना होगा, रुपए को लड़कने देना होगा, जो कि रुपए के नए स्तर पचासी के चौरासी पचासी के मिल रहे हैं, क्योंकि विदेशी मुद्रा भंडार अब इस स्थिति में नहीं है कि वो इस जो रुपए की ढहती दीवार है इसे एक सीमा तक सहारा दे सके। इसके लिए भारत में भारतीय बाजार को, भारत के कैपिटल मार्केट को और भारत में कैपिटल के फ्लो को थोड़ा आकर्षक बनाना होगा। और इसीलिए जब RBI की मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की बैठक होगी दिसंबर में, तब हमें समझ में आएगा कि रिजर्व बैंक ने ऐसी परिस्थिति में क्या में क्या फैसला लिया। यहाँ एक चीज ध्यान रखना जरूरी है कि अमेरिका में ब्याज दरों में बढ़ोतरी लगातार जारी रहने वाली है। डॉलर इंडेक्स के बढ़ते रहने की संभावनाएं बराबर बनी हुई हैं क्योंकि अमेरिका में अभी मंदी के वो संकेत आना शुरू नहीं हुए जिनकी संभावना जाहिर की जा रही है। तो अब रिजर्व बैंक की जो भी स्ट्रेटजी होगी वो इन दोनों चीजों को सामने ध्यान में रखकर बनाई जाएगी।
बनाई जाएगी, बिल्कुल। अभी मतलब ये आप कह सकते हैं कि RBI के तरकश के आखिरी तीर हैं जो अगर RBI चलाए तो शायद रुपए की ढलान को रोका जा सकता है। अच्छा, दिवाली एक ऐसा मौका होता है ना जिसपे जो चीजें कभी साफ नहीं होती हैं, जिनकी कभी सफाई नहीं होती है, उनकी भी सफाई करने का मौका माना जाता है। मतलब जो संदूक, जो पोटली जो सालों से नहीं खुली होती, कहते नहीं यार इसको भी उतार लो, साफ कर लो। लेकिन क्या आपको पता है कि जो सबसे जरूरी चीज है आपके लिए, आपका निवेश, आपका पोर्टफोलियो, आपने कभी उसकी सफाई की है दिवाली पे?
अगर नहीं की है तो इस बार Money9 के एक शो चैन की सांस में आप जरूर कीजिए। चैन की सांस के इस शो में आपको यह बताया जाएगा कि मान लीजिए आपका घर पोर्टफोलियो है, उसमें पाँच कमरे हैं, वो कौन-कौन से ज़रूरी कमरे हैं जो आपके घर में होने चाहिए और उन कमरों की सजावट कैसे होनी चाहिए। यानी कि उन पोर्टफोलियो में अगर मान लीजिए एक कमरा बताता हूं, चार नहीं बताऊंगा। पहला कमरा इमरजेंसी फंड का है, तो क्या आप पे है? नहीं है तो कितना होना चाहिए, कैसे इकट्ठा करें, ये सब कुछ आपको देश की जानी मानी certified financial planner Poonam Rungta हमारी एंकर प्रियंका संभव के साथ बता रही हैं चैन की सांस के स्पेशल दिवाली शो में। Money9 का ऐप डाउनलोड नहीं किया तो तत्काल कर लीजिए। देखिए तीसरा शो मैं आपको बता रहा हूं जो बहुत अनोखा है, अपनी तरीके का नया है और दिवाली पर स्पेशल है। ऐप डाउनलोड कर लेंगे, हर शो आपको मिलता चला जाएगा। अब देसी खबरों के बाद विदेशी खबर। यूके में राजनीतिक अस्थिरता चरम पर पहुंच गई है। चवालीस दिन पहले प्रधानमंत्री बनी Liz Truss ने भी गुरुवार को पद से त्यागपत्र दे दिया। उनसे पहले आंतरिक मामलों की मंत्री और वित्त मंत्री को पद छोड़ना पड़ा था। यूके की इस राजनीतिक अस्थिरता की वजह से भारत और यूके के बीच होने वाला मुक्त व्यापार समझौता अब लटकता ही जा रहा है। इस समझौते पर पूर्व प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन के कार्यकाल में बातचीत शुरू हुई थी, लेकिन राजनीतिक अस्थिरता की वजह से उन्हें त्यागपत्र देना पड़ा था और अब नई प्रधानमंत्री Liz Truss को भी पद छोड़ना पड़ा। जानकार मान रहे हैं कि यूके में राजनीतिक अस्थिरता की वजह से भारत के साथ उसका मुक्त व्यापार समझौता अब खटाई में पड़ गया है। सर, क्या होगा इस एफटीए पे?
एफटीए तो मुझे लग रहा है कि अभी फिलहाल इस पे आ, किसी सहमति की संभावना नहीं दिखाई देती, क्योंकि अभी तो भारत और यूके के बीच सहमति के बिंदु भी तय नहीं हुए थे। अभी तो असहमतियों के बिंदु पहले तय हो रहे थे कि भारत और यूके दो अलग अलग ध्रुवों पर कैसे खड़े हुए हैं, भारतीय कर्मचारियों को या भारतीय लोगों को हमें यूके में जॉब्स को लेकर या डेटा शेयरिंग को लेकर जो यूके की कंपनियां भारत में जिन अधिकारों को और जिन एक्सेस को चाहती हैं, तो अभी तो सहमतियों के बिंदु ही तय नहीं हुए थे। इस बीच में ये बड़ा राजनीतिक उलटफेर और बड़ा आर्थिक संकट यूके में आ गया। तो फिलहाल भारत के लिए अभी यूके की ट्रेड डील मुझे नहीं लगता है कि मौजूदा परिस्थितियों में अभी बातचीत की मेज तक आ पाएगी। परोक्ष रूप से सरकार और सरकारी अधिकारियों के बीच बातचीत चलती रहेगी और और ब्रिटेन की इस समय प्रायोरिटी भी, वरीयता पर भी इस तरीके की कोई ट्रेड डील नहीं, क्योंकि ब्रिटेन पिछले कई दशकों के सबसे गहरे आर्थिक संकट में फंस गया है।
सर, अभी जो पूरा घटनाक्रम हुआ इससे लर्निंग्स क्या निकल के आ रही हैं? पूरे दुनिया में अगर आप देखिए तो ये खबरें तैर रही हैं, सुर्खियों में है। लर्निंग क्या है इस पूरे उठापटक की?
ये सबके लिए बड़ा बड़ी लर्निंग और दो महत्वपूर्ण चीजें इस पूरे घटनाक्रम से दिखाई देती हैं। पहली चीज तो ये घट दिखाई देती है कि अब मुक्त बाजारों में बाजार हम हमेशा सरकारों से ज़्यादा शक्तिशाली होता है और शायद बाजार के निर्णय ज़्यादा शक्तिशाली और ट्रांसपेरेंट होते हैं। Liz Truss ने वो कर दिया जो ब्रेग्जिट के बाद भी ब्रिटेन में नहीं हुआ था। ये माना जा रहा था कि जब ब्रिटेन यूरोपियन यूनियन से बाहर आएगा और ब्रेग्जिट होगा तो ब्रिटेन की अर्थव्यवस्था में संकट और क्राइसिस आ जाएगी। फिर दूसरा बड़ा संकट कोविड महामारी के दौरान आया, फिर भी ब्रिटेन में कोई बड़ी बड़ा संकट नहीं आया। लेकिन एक नई सरकार आती है जो अर्थशास्त्र की बा, की बारीकियों से या वास्तविकताओं से बिल्कुल अलग एक ऐसा बजट, मिनी बजट लेकर आ जाती है जो ब्रिटेन को ऐसे संकट में ढकेल देता है जिससे उबरने में उसे लंबा समय लगेगा। ब्रिटेन की करेंसी ऑल टाइम लो पर चली जाती है, ब्याज दरों में बढ़ोतरी होने लगती है, ब्याज दरों में, में कमी होने लग करनी पड़ती है, बाजार में पूंजी बढ़ानी पड़ती है। इस संकट ने ब्रिटेन को के पिछले बजटों में, जिसमें एक ऑसबर्न का बजट था जिसको कि माना जाता है कि असफल बजटों था बजट था, उससे ज़्यादा बड़ा असफल बजट करार दे दिया है। और ये तब होता है जब ब्रिटेन के भीतर, खुद पार्टी के भीतर, कंजर्वेटिव पार्टी के भीतर लोग ये कहते हैं कि नहीं, ये ये फैसला ब्रिटेन की अर्थव्यवस्था पर भारी पड़ेगा। एक दिलचस्प चीज इसमें देखने वाली बात यह कि राजनीतिक रूप से लिए गए फैसले हमेशा आर्थिक रूप से सुसंगत नहीं होते, ये साबित होता है। जब ये फैसला हुआ था तब ये माना जा रहा था कि कंजर्वेटिव पार्टी ने अपने वोटर बेस को, अपने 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 वोट बैंक को को खुश करने के लिए बड़ा फैसला लिया। वहां लोग ये कह रहे थे कि अब तो असली बजट आया है ब्रिटेन का, कि जो ब्रिटेन में आ, आ, उद्योगों को प्रोत्साहन देता है, लेकिन बाजार बिल्कुल इससे दूसरी चीज एक्सपेक्ट कर रहा था। और उस संकट ने में ब्रिटेन में, में आमतौर पर हाल फिलहाल के कई दशकों में ऐसा नहीं हुआ जब किसी प्रधानमंत्री को इतने कम इतने कम समय में 45 दिन में असफलता स्वीकार करते हुए बाहर जाना पड़ा।
इतने कम समय में।
और इस इस जाने के साथ ये साबित हुआ कि अर्थव्यवस्था की वास्तविकताएं राजनीतिक वास्तविकताओं से बिल्कुल अलग होती हैं।
सर, अब ये जो कुछ भी हुआ हो गया, इससे जो नुकसान होना था वो भी हो गया। अब इस डैमेज कंट्रोल के लिए जो कुछ भी किया जाएगा, क्या किया जाएगा और उसका अर्थव्यवस्था पर यूरोप की कितना असर होगा?
आप आप देखिए, जैसे liz truss ने इस्तीफा दिया वैसे ही पाउंड सुधरना शुरू हो गया, बाजार सुधरना शुरू हो गया। बैंक ऑफ इंग्लैंड ने liz truss के इस्तीफे से पहले ही कह दिया था कि वो अब सरकार की बात नहीं सुनेगा। इतनी साख पर खरोंचें आई कि आईएमएफ को ये टिप्पणी करनी पड़ी कि ब्रिटेन की अर्थव्यवस्था में तो सरकार कुछ कर रही है और बैंक कुछ कर रहा है। ऐसी ऐसी परिस्थिति लोग ये याद कर रहे हैं कि सर एंथनी हेडन के ज़माने में आई थी जब स्वेज क्राइसिस हुई थी और आ, उस वक्त ब्रिटेन के की की जो परिस्थिति बनी बनी थी वो स्थिति आज जो एंथनी एडन के समय हुई थी, जो प्रधानमंत्री थे, वैसी स्थिति दिखाई दे रही। अब यहां से जो पूरी प्रक्रिया वो पूरी यू टर्न करके दूसरे दिशा में जाएगी। अब सरकार अब ऑस्टेरिटी मेजर्स लेकर आएगी, खर्च में कमी करेगी, क्योंकि इतना बड़ा अनफंडेड बजट पड़ा हुआ है जिसकी फंडिंग के लिए पैसे की जरूरत है। अब हम इस महंगाई और मंदी की परिस्थिति में जब बेरोजगारी भी बढ़ी हुई है ब्रिटेन में, तब ब्रिटेन की सरकार कुछ ऐसा करेगी जिससे उसके खर्च में कमी आएगी। खर्च में कमी आने का मतलब है कि भले वो टैक्स ना बढ़ाए, लेकिन हो सकता है कुछ परोक्ष रूप से टैक्स में बढ़ोतरी करे। माना जा रहा है कि शायद वैट में कुछ थोड़ी बहुत बढ़ोतरी होगी ब्रिटेन में, जिसका असर राजनीतिक रूप से और ज़्यादा खराब होगा, लोकप्रियता के तौर से और ज़्यादा खराब होगा। माना यह जा रहा है, जो बाजार के करीब लोग हैं या जो ब्रिटेन की अर्थव्यवस्था अर्थव्यवस्था से सूचनाएं आ रही हैं कि liz truss इससे और बेहतर ढंग से चीज़ें मैनेज कर सकती थी और अब जहां पहुंच गए वहां से निकालने की जो का जो दर्द और तकलीफ है, जहां पर फंसी हुई है ब्रिटेन की अर्थव्यवस्था, उसको निकालने की दर्द और तकलीफ लंबे समय तक झेलनी पड़ेगी। और ब्रिटेन की अर्थव्यवस्था में पाउंड में जो भी गिरावट होगी उसका असर हमें यूरोप की बाकी अर्थव्यवस्थाओं पर भी दिखाई देगा। कमजोर पाउंड डॉलर को परोक्ष रूप से और ज़्यादा ताकत देता है और इसलिए डॉलर की मजबूती की बढ़ोतरी में आने वाले समय में पाउंड की कमजोरी एक महत्वपूर्ण फैक्टर बनी रहेगी।
तो ये था हमारा आज का MoneyCentral, तमाम राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय खबरों के साथ। अगली मुलाकात जैसा अंशुमान जी ने बताया उस पार होगी, यानी कि दिवाली के उस पार होगी, बुधवार को होगी। लेकिन उससे पहले रविवार को अपना सिलसिला नहीं तोड़ेंगे, इकोनॉमिकम लेकर मैं जरूर आऊंगा आपके पास अंशुमान जी के साथ। सर, क्या खास होगा इस बार इकोनॉमिकम में?
चर्चा सिर्फ और सिर्फ रुपए और डॉलर की है, तो हम इस बार विस्तार से आपको ये बताएंगे कि भारत कितने जोखिम में है इस परिस्थिति में, भारतीय रुपए की गिरावट, अ, कम होने की और रोकने, रोके जाने की क्या संभावनाएं हैं, क्या ये सब कुछ वैसा ही हो रहा है जैसा हमने 2013 में या 2008-9 में या 1991 में देखा था, या इससे अलग फ़र्क क्या है, इस, ये जो, ये जो मौजूदा चुनौती है, इस चुनौती के भीतर क्या है, विस्तार से आपको बता, बताएंगे कि ये जो मोड़ है, हम जहाँ आकर खड़े, खड़ी हुई है भारतीय अर्थव्यवस्था, ये पिछले स-, दौरों में आए हुए संकट से कितना अलग है। विस्तार से समझिए डॉलर की, अ, रुपए की गिरावट की गुत्थी और उससे, अ, उससे जुड़े हुए सवालों के जवाब आपको यहाँ मिलेंगे।
चलिए, तो फिर अगली मुलाकात आपसे रविवार को हो रही है इकोनॉमिकम में सुबह सवा ग्यारह बजे। Money9 के ऐप जरूर डाउनलोड कर लीजिए, ताज़ा इकोनॉमिकम आपको वहीं देखने को मिलेगा। फिलहाल दीजिए इजाजत, नमस्कार।
का तमाम ये कंबो दीवार है, कैसा ही रंगो रूप है, पैसा ही माल है।